गुड मॉर्निंग बच्चों, कक्षा नौ की गणित की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। अभी तक हमने पाठ एक संख्या पद्धति के प्रश्नावली 1.2 तक प्रश्न हल किए हैं। इसके बाद हमें 1.3 प्रश्नावली हल करने के लिए कुछ बातों का जानना जरूरी है। इसमें हम क्या पढ़ेंगे? इसमें हमें पढ़ना है वास्तविक संख्याएं और उनके दशमलव प्रसार। तो वास्तविक संख्याएं क्या हैं और उनके दशमलव प्रसार के बारे में पढ़ना है। क्योंकि वास्तविक संख्याओं के बारे में हमने पहले भी चर्चा की थी, वे संख्याएं जो परिमेय और अपरिमेय दोनों को मिलाकर के बनती हैं वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं, या यूं कहा जाए कि वास्तविक संख्याओं में सभी परिमेय और अपरिमेय संख्याएं शामिल होती हैं। तो परिमेय संख्याओं और अपरिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार कैसा होगा, इस प्रश्नावली में हम यही पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, तो अब देखते हैं परिमेय संख्याएं। परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार कैसा होगा। तो परिमेय संख्याएं, इनका दशमलव प्रकार दो दशमलव प्रसार जो है वो दो तरीके के हो से हो सकता है। पहला है शांत दशमलव प्रसार, ठीक है, और दूसरा है अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार। शांत दशमलव प्रसार के लिए जैसे अगर हम कोई परिमेय संख्या लेते हैं, जैसे वन अपॉइंट टू है, इसको टू का भाग करेंगे हम वन में तो हमें प्राप्त होगा जीरो पॉइंट फाइव, यानी शेषफल इसमें क्या प्राप्त होगा लास्ट में, शून्य प्राप्त होगा। शून्य शेषफल प्राप्त हो रहा है। ऐसी परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार जो है वो शांत दशमलव प्रसार होगा। ठीक है, और कुछ ऐसी संख्याएं भी होंगी जिनका दशमलव प्रसार जो है वो अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार होगा। क्यों होगा? क्योंकि क्योंकि उन परिमेय संख्याओं का शेषफल कभी भी शून्य नहीं होगा। ठीक है, अब यहाँ हम आगे बढ़ते हैं। जैसे कि इसी में एग्जाम्पल देख लीजिए, वन अपान थ्री एक परिमेय संख्या है, इसका जब हम तीन का भाग करेंगे एक में तो हमारे पास आएगा zero point three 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 dash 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 so so on. अब हम बच्चों अपरिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार के बारे में पढ़ेंगे। अपरिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार अशांत अनावर्ती दशमलव प्रसार होता है। ठीक है, तो जैसे कि रूट टू और रूट और पाई, इनका दशमलव प्रसार दिया हुआ है। इनका जो दशमलव प्रसार दिया हुआ है ये अशांत और अनावर्ती दशमलव प्रसार है। यानी हमने हमें दो चीज़ें पता हो गई कि जो हमारी परिमेय संख्याएं होंगी उनका दशमलव प्रसार या तो शांत दशमलव प्रसार होगा और दूसरा अगर अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार होगा अगर उनका शेषफल शून्य नहीं हो रहा है, और जब शेषफल शून्य होगा तो शांत दशमलव प्रसार होगा। अपरिमेय संख्याएं इनका दशमलव प्रसार जो है वो अशांत अनावर्ती दशमलव प्रसार होगा। अशांत को अनवसानी भी कहा जाता है, जैसे रूट टू और रूट पाई। ठीक है बच्चों, अब हम आगे जो है प्रायः जो है बाईस बटे सात को पाई का सन्निकट मान मानते हैं, जबकि पाई का मान जो है पाई का मान बाईस बटे सात के बराबर नहीं होता है। अब हम आगे प्रश्नावली की ओर बढ़ते हैं। प्रश्नावली 1.3 की ओर। 1.3 का पहला क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित भिन्नों को दशमलव रूप में लिखिए और बताइए कि प्रत्येक का दशमलव प्रसार किस प्रकार का है। ठीक है बच्चों, छत्तीस बटे सौ का दशमलव प्रसार कैसा होगा, इसे हम कैसे ज्ञात करेंगे, आइए देखते हैं। छत्तीस बटे सौ को हम लिख सकते हैं, ये दो जीरो हटेंगे और दशमलव का चिन्ह हमारा एक और दो, दो अंक पहले आएगा, यानी एक दो यानी दशमलव छत्तीस। इसका मान कितना आएगा, ज़ीरो पॉइंट थ्री सिक्स। चूँकि इसमें शेषफल जो है वो शून्य प्राप्त हो रहा है, संख्याएं आगे नहीं बढ़ रही हैं, इसका मतलब है एक जो दशमलव का मान है वो निश्चित आ रहा है, इसलिए इनका दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत दशमलव प्रसार होगा, शांत दशमलव प्रसार होगा। ठीक है, इसी तरीके से इसका हम क्वेश्चन नंबर चार लेके चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार पे दिया हुआ है तीन बटे तेरह। इसके लिए हम तेरह का भाग देंगे तीन में, यहाँ हम करके देखते हैं। तेरह का भाग दिया हमने किसमें, तीन में। ठीक, तो पहले भाग नहीं जा रहा है, दशमलव का चिन्ह लग जाएगा, यहाँ जीरो आएगा, तेरह दूनी छब्बीस आ गया। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे क्या बचा आपका फोर, फिर हम जीरो उतारेंगे, तेरह के पहाड़े में तेरह का तेरह, तेरह छब्बीस, तेरह तीन उनतालीस, तीन बार जाएगा, थर्टी नाइन आ गया, बचा एक, यहाँ पे दो यहाँ पे जीरो उतारेंगे, चूँकि ये दस छोटा है तेरह से इसलिए यहाँ पे जीरो लगाएंगे और एक शून्य और उतारेंगे, तेरह सत्ते इक्यानवे, ये इक्यानवे आ गया हमारे पास में, सौ में से इक्यानवे गया, बचा नौ, फिर एक जीरो लगाएंगे, तेरह छंग अठहत्तर, यहाँ पे क्या आ गया, अठहत्तर आ गया, बचा क्या, यहाँ पे बचा बारह। ठीक है, अब यहाँ पे एक जीरो लगाएंगे, तेरह नवैया एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह। अब इसके बाद जब भाग करेंगे तो यहाँ क्या बचा? तीन। ठीक, तीन आ गया। अब यहाँ ध्यान दीजिए, हम तीन को लेकर के चले थे और पहुँच कहाँ गए? तीन तक ही पहुँच गए। यानी कि अब हम इसके आगे की प्रक्रिया करेंगे तो हमारे पास यही संख्याएं आएंगी। इनका रिपीटेशन बार बार होगा, यानी हम इसके ऊपर एक लाइन खींच दें, इसे बार कहा जाता है। इसका तात्पर्य होता है कि ये संख्याएं पुनः आवृत्त होंगी, इन ये संख्याएं बार बार जो है आएंगी। तो तीन बटे तेरह को हम क्या लिख सकते हैं? तीन बटे तेरह बराबर होगा zero point two three zero seven six nine. इसके ऊपर बार का चिन्ह लगेगा। इसके बाद चूंकि इन संख्याओं का बार बार पुनरावृत्ति हो रहा हो रही है, इसलिए इस परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार क्या होगा? शेषफल शून्य कभी प्राप्त नहीं होगा, पुनरावृत्ति चलती रहेगी। अतः इस परिमेय संख्या तीन बटे तेरह का दशमलव प्रसार कैसा होगा? अशांत और आवर्ती। ठीक है बच्चों, समझ में आया? अगर भाग देने पर पूरा पूरा भाग चला जा रहा है, शेषफल कुछ नहीं बन रहा, कुछ नहीं बच रहा है, तो दशमलव प्रसार शांत दशमलव प्रसार होता है। अगर भाग देने पर शेषफल जो है कुछ ना कुछ बचता रहेगा और अंकों की पुनरावृत्ति जो है वो होती रहेगी, तो वैसा दशमलव प्रसार जो है अशांत आवर्ती प्रसार कहलाता है। इसी तरीके से इसके और क्वेश्चन दिए हुए हैं इस खंड के, प्रश्न एक के खंड के, वो आपके होमवर्क के रूप में है, आप उन्हें लगाइएगा और मुझे भेजिएगा। अब हम क्वेश्चन नंबर दो की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर दो दिया हुआ है हमारा, आप जानते हैं कि one upon seven equal to zero point one four two eight five seven है। इसके ऊपर बार का निशान लगा हुआ है। वास्तव में लंबा भाग दिए बिना आप क्या यह बता सकते हैं कि दो बटे सात, तीन बटे सात, चार बटे सात, पाँच बटे सात, छः बटे सात के दशमलव प्रसार क्या है? यदि हाँ तो कैसे? ठीक है, आओ अब हम इसे सॉल्व करते हैं। यहाँ संकेत के रूप में भी दिया हुआ है कि इसका मान ज्ञात करते समय शेषफल का अध्ययन सावधानी से कीजिए। ठीक, अब आइए हम इस क्वेश्चन को हल करते हैं। हमें दिया हुआ है One upon seven equal to zero point one four two eight five seven, इसके ऊपर ये एक रेखा खींची हुई है, ठीक है, इसका मान दिया हुआ है। तो चूंकि जिन संख्याओं को हमें ज्ञात करना है, two upon seven, three upon seven, four upon seven, five upon seven और सिक्स अपान सेवन, इनका मान ज्ञात करना है। ये संख्याएं जो हैं वो ये क्या है, परिमेय संख्याएं हैं। तो चूंकि वन अपॉन सेवन जो हमारी संख्या दी हुई है, इसका दशमलव प्रसार, चूंकि ये ऊपर रेखा बनी हुई है, इसका मतलब है इसकी आवृत्ति इन संख्याओं की होगी बार बार, तो इसका दशमलव प्रसार कैसा होगा, अशांत और आवृत्ति, अशांत आवृत्ति वाला इसका दशमलव प्रसार होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमें दो बटे सात, तीन बटे सात, चार बटे सात, पाँच बटे सात और छः बटे सात का दशमलव प्रसार ज्ञात करना है। हम देखेंगे कि दो बटे सात को हम कैसे लिख सकते हैं, दो गुणे एक बटे सात, यानी दो गुणे एक बटे सात का मान दिया हुआ है zero point one four two eight five seven, ठीक है। इसके आगे जो है ये निशान लगा हुआ है, ये इसी तरीके से लग जाएगा। बराबर दो का गुणा करेंगे, सात दूनी चौदह की चार, हाथ के आई एक, पाँच दूनी दस, ग्यारह की एक, हाथ की आई एक, आठ दूनी सोलह और एक सत्रह की सात, हाथ की आई एक, दो दूनी चार और एक पाँच हो गया, और चार दूनी आठ और दो एक कम दो, यानी इसका मान कितना आ गया जीरो पॉइंट इतना। चूंकि यहाँ पे ऊपर बार का निशान है इसलिए ये पुनरावृत्ति इन अंकों की होगी, यानी दो बटे सात का मान हमें क्या प्राप्त हो गया, zero point two eight five seven one four. इस अंकों की जो है आवृत्ति होगी और इसका दशमलव प्रसार कैसा होगा, अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार होगा। इसी तरीके से हम तीन बटे सात का ज्ञात कर सकते हैं। तीन बटे सात को हम क्या लिखेंगे, तीन गुणे तीन गुणे एक बटे सात, ठीक है। चार बटे सात को क्या लिखेंगे, चार बटे सात को हम लिखेंगे, यहाँ पे तीन गुणे एक बटे सात का मतलब हुआ तीन का गुणा करेंगे, एक बटे सात का मान कितना है zero point one four two eight five seven, ठीक है। अब इसी तरीके से चार बटे सात को क्या लिखेंगे, चार बटे सात को लिखेंगे चार गुणे एक बटे सात, ठीक। इसी तरीके से पाँच बटे सात को लिखेंगे पाँच गुणे एक बटे सात, इसके बाद फिर छः बटे सात को क्या लिखेंगे? छः बटे सात को लिखेंगे छः गुणे एक बटे सात। ठीक है, समझ में आया? और इसी तरीके से यहाँ चार का गुणा होगा, यहाँ पाँच का गुणा होगा, यहाँ छः का गुणा होगा और यहाँ पे one point one upon seven की जो वैल्यू दी हुई है वो हमें लिखनी है। ठीक है, ये तीनों जो है वो आपका होमवर्क है, इसको करिएगा, देखिएगा कि इनका मान जो है वो कितना आ रहा है। इस तरीके से हम बिना लंबी भाग प्रक्रिया किए बिना तीन बटे सात, दो बटे सात, चार बटे सात, पाँच बटे सात और छः बटे सात का मान ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है बच्चों? बच्चों, अब हम क्वेश्चन नंबर तीन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन में लिखा हुआ है, निम्नलिखित को पी अपान क्यू के रूप में व्यक्त कीजिए, जहां पी और क्यू पूर्णांक, पी और क्यू पूर्णांक हैं तथा Q does not equal to zero. इसमें पहला दिया हुआ है ज़ीरो पॉइंट सिक्स। ठीक है, ज़ीरो पॉइंट सिक्स को हमें पी अपान क्यू के रूप में लिखना है, जहाँ पी क्यू क्या है, पूर्णांक है और क्यू का मान जो है वो शून्य नहीं है। तो सबसे पहले मान लीजिए हम इसका पहला क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, माना x बराबर ज़ीरो पॉइंट सिक्स। यहाँ पे ध्यान देना है कि कितने अंकों में हमारा ये बार का निशान लगा हुआ है। तो यहाँ पर हम ध्यान देंगे कि यहाँ पर केवल एक ही अंक में बार का निशान लगा हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ कि x का मान क्या होगा, ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स, इस अंक की पुनरावृत्ति बार बार होगी। ठीक है, ये डैश डैश डैश। ठीक, अब यहाँ पे चूंकि एक ही अंक के ऊपर जो है वो बार का निशान लगा हुआ है, उस इसलिए हम इसमें एक ज़ीरो यानी एक ज़ीरो वाले अंक यानी दस का गुणा करेंगे। दो अंकों में लगा होता तो सौ का गुणा करेंगे। ठीक है, तो दस का गुणा करने पर टेन एक्स हो जाएगा ये हमारा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स। यहाँ पे दस का जब गुणा करेंगे तो यहाँ दशमलव का निशान एक अंक इधर आ जाएगा, हमारी संख्या हो जाएगी six point six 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 dash dash dash. ठीक है, तो यहाँ पे हम चार अंक ले रहे हैं तो यहाँ पे भी चार अंक हमने ले लिए हैं। अब हमारे पास क्या प्राप्त हो गया, x का मान प्राप्त हो गया और दस एक्स का मान ज्ञात हो गया है। अब ये जो संख्या प्राप्त हुई है इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं, six point six plus zero point six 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 six. ठीक है, dash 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 six plus zero point six six के रूप में हम इसको लिख दिए हैं। अब इसके बाद टेन एक्स बराबर आ गया हमारा, यहाँ पे टेन एक्स बराबर हो गया सिक्स प्लस ये वैल्यू जो है वो हमारा क्या है, x है। x का मान दिया हुआ है यही है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा x। ठीक, अब यहाँ पे टेन एक्स हो गया, यहाँ पे x इधर जाएगा, माइनस का निशान आ जाएगा, टेन एक्स माइनस का निशान आ गया। इस, ये यहाँ एक्स आ गया, ठीक है, यहाँ क्या बचा? छः। टेन एक्स में से एक्स गया, कितना बचा? नाइन एक्स बराबर सिक्स। तो एक्स का मान कितना आ जाएगा? छः बटे नौ। दो तीन, ये किससे तीन से कट जाएगा? तीन दूनी छः, तीन त्रिकाई नौ। यानी हमारे पास एक्स का मान कितना आ गया? एक्स बराबर आ गया दो बटे तीन। एक्स का मान दो बटे तीन आ गया। इसका मतलब है एक्स हमारा क्या था? एक्स था हमारा ज़ीरो पॉइंट सिक्स, यानी ज़ीरो पॉइंट सिक्स का बार बराबर हो जाएगा टू अपान थ्री। यानी जो प्रश्न था हमारा कि ज़ीरो पॉइंट सिक्स यानी जो दी गई परिमेय संख्या के रूप में इसको व्यक्त करना था, तो ये परिमेय संख्या हमारी दो बटे तीन होगी। इस तरीके से हम परिमेय संख्या के रूप में इसको व्यक्त कर सकते हैं। इसी तरीके से इसका क्वेश्चन नंबर टू है और क्वेश्चन नंबर थ्री है। ये दोनों क्वेश्चन जो है वो आपके क्या है, होमवर्क हैं। ये दोनों क्वेश्चन आपको होमवर्क करने हैं और करके मुझे दिखाना है, भेजना है। Thank you. इसके आगे के प्रश्न हम अगली कक्षा में सॉल्व करेंगे।